दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे पुलिस कांस्टेबल भर्ती की अब तक कुल कितने आवेदन हुए, कौन-कौन से आवेदन में डाक्यूमेंट्स लग रहे हैं और इसकी लगभग क्या कट ऑफ रहती है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट से सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हों, चाहे वो यूपी पुलिस कांस्टेबल की, उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की, एसएससी जीडी की, रेलवे की, बैंक की, यूपी ट्रिपल एससी की, वे सभी अभ्यर्थी टेस्ट बुक के इस सबसे बड़े ऑफर का लाभ ले सकते हैं जिसका नाम है GRAND FINALE SALE। नए साल में ये ऑफर लॉन्च हुआ है, 29 से लेकर के 31 दिसंबर तक है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग जो ईयरली पास है जिसमें 700 भर्तियां कवर की गई हैं, 700 की सभी भर्तियों के मॉक टेस्ट आपको मिल रहे हैं केवल एक सौ उन्यासी रुपए में। चार सौ निन्यानवे वाला जो प्लान है वो मात्र एक सौ उन्यासी रुपए का कर दिया गया है। इसी प्रकार से टेस्ट बुक का जो पास प्रो है 699 वाला, उसकी कीमतें भी मात्र दो सौ उनहत्तर रुपए कर दी गई हैं। और तो और इसको परचेज करेंगे आप लोग तो यहाँ पर हर घंटे कोई ना कोई प्राइस आपको अलग से भी मिल सकता है। और अगर आप लोग एक कोड का प्रयोग करेंगे TWP परचेज करते समय तो आप लोगों को 10% की एक्स्ट्रा छूट भी मिल जाएगी। टेस्ट बुक जो प्लेटफॉर्म है वो भारत का सबसे बड़ा ऑनलाइन मॉक टेस्ट का प्लेटफॉर्म है, जहां पर 70,000 से ज्यादा मॉक टेस्ट आपको मिलते हैं। 12 से अधिक भाषाओं में मॉक टेस्ट उपलब्ध है और 15 लाख से ज्यादा विद्यार्थी इससे जुड़े हुए हैं। तो जल्दी जाकर के लिंक में आप लोग इस ऑफर का लाभ ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं और आज की इस वीडियो हम लोग केवल पुलिस कांस्टेबल भर्ती की बात करेंगे। सबसे पहले आज के समाचार पत्रों को देख लेते हैं जिसमें आवेदन के बारे में जानकारी दी गई है। इसके बाद में कट ऑफ डॉक्यूमेंट्स इत्यादि पर चर्चा हम लोग करेंगे। ये आज ही का समाचार पत्र है जिसमें ये बताया गया है कि 24 घंटे में 2 लाख अभ्यर्थियों ने किया है रजिस्ट्रेशन। ये अनुमान लगाया जा रहा है कि लगभग पहले ये अनुमान था कि 25 लाख विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन जब ये 3 साल की जो एज का रिलैक्सेशन दिया गया है सभी वर्गों को, एससी, एसटी, ओबीसी जितने भी वर्ग हैं सभी को दिया गया 3 साल की छूट, तो अब आवेदकों की जो संख्या वो बढ़ सकती है। यानी कि जो ओबीसी, एससी और एसटी के जो छात्र हैं वो 30 साल तक आवेदन कर सकेंगे और जो सामान्य वर्ग के विद्यार्थी हैं वो 25 साल तक आवेदन कर सकेंगे। वहीं पर महिलाओं की अगर हम लोग बात करें तो महिलाएं 28 साल की एज, चूंकि उनको पहले से ही कुछ छूट प्राप्त थी, इसलिए महिलाएं 28 साल तक आवेदन कर सकेंगी। इसलिए आवेदकों की संख्या बढ़ जाएगी, थोड़ा सा कंपटीशन भी बढ़ेगा। क्योंकि ये जो सीनियर छात्र हैं ये किसी ने भले ही पुलिस कांस्टेबल भर्ती के बारे में इन्हें उन्होंने ना सोचा हो कि हमको आवेदन करने का मौका मिलेगा, लेकिन ये जितने भी आवेदक हैं पहले से किसी न किसी भर्ती की प्रिपरेशन जरूर करते रहे होंगे। तो यहाँ पर देखिए, और ये अनुमान लगाया जा रहा है कि इस, इस बार जो कुल आवेदकों की संख्या है वो 35 लाख के आसपास हो सकती है। 25 लाख नहीं, कम से कम दस लाख आवेदक और आ सकते हैं। दस लाख यानी पच्चीस लाख से अब जो अनुमान लगाया जा रहा है वो पैंतीस लाख का हो गया, यानी कि पीईटी को भी ये क्रॉस कर सकता है। जिस तरीके से उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की एक बड़ी भर्ती होती है पीईटी, उसी तरीके से इस बार यहाँ पर आवेदन हो सकते हैं। और लिखा हुआ है कि आरक्षी नागरिक पुलिस के साठ हजार दो सौ चौवालीस पदों पर सीधी भर्ती के ऑनलाइन आवेदन का लिंक जारी होने के बाद पहले 24 घंटे में दो लाख इकसठ हजार अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन करवाया है। आवेदन का लिंक बुधवार रात करीब 10 बजे जारी हुआ, जिसके बाद बृहस्पतिवार को 10 बजे तक दो लाख से अधिक आवेदन, अभ्यर्थी आवेदन कर चुके थे। और जो 2018 में वैकेंसी आई थी आरक्षी भर्ती की, उसमें 23 लाख आवेदन आए थे। वहीं पर अगर हम लोग बात करें कि इस, कि इसकी जो कट ऑफ है वो लगभग कितनी जाती है, तो देखिए बात सही है कि सबसे ज़्यादा जो प्रमुख भूमिका होती है कट ऑफ में वो होती है पेपर के पैटर्न को लेकर की। पेपर का पैटर्न किस प्रकार कठिन आता है कि सरल आता है, तो उसी हिसाब से कट ऑफ जाती है, लेकिन बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आता है और बहुत ज़्यादा बदलाव भी नहीं होता है। हर भर्ती का अपना स्टैंडर्ड होता है। जैसे मैंने बताया पहले भी, इसके पहले भी कि पीसीएस का अगर आप देखेंगे तो लगभग पचासी से लेकर के बानवे पंचानवे के बीच में विद्यार्थियों का चयन हो जाता है, अगर पदों में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। एसएससी जीडी का अगर हम लोग देखें तो लगभग पचासी प्रतिशत अस्सी प्रतिशत विद्यार्थियों को करना होता है, उसकी कट ऑफ थोड़ा सा और ज़्यादा जाती है। और अगर हम लोग पुलिस कांस्टेबल का कट ऑफ देखें, पिछले साल का कट ऑफ, तो उससे आपको काफ़ी अनुमान लग जाएगा। तो ये ऑफिशियल विज्ञप्ति जारी हुई थी 2018 की भर्ती की है, जो मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा रहा हूँ, 15 दिसंबर 2018 को। दोबारा रिजल्ट कुछ और लोगों को एडिशनल बुलाया गया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। यहाँ पर देखिए लिखा भी है और कितने गुना विद्यार्थियों को बुलाया जाता है, इसको भी आप लोग थोड़ा देख सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पर लिखा है कि आरक्षी नागरिक पुलिस के 23,520 और आरक्षी पीएससी के 18,000 पदों के भरे जाने के संबंध में बोर्ड द्वारा प्रकाशित की गई सूचना विज्ञप्ति संख्या, यहाँ पर लिखा कुल रिक्तियों की संख्या को दृष्टिगत रखते हुए योग्यता एवं आरक्षण के संगत प्रावधानों के आधार पर डेढ़ गुना अभ्यर्थियों को अभिलेखों की समीक्षा और शारीरिक मानक परीक्षण के लिए बुलाया गया था, यानी लगभग डेढ़ गुना। इस प्रक्रिया हेतु बुलाए गए अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ाने की आवश्यकता के दृष्टिगत अतिरिक्त अभ्यर्थियों को बुलाया जा रहा है, जिसमें सभी श्रेणियों की कट ऑफ अंक समान अंक पाने वाले अभ्यर्थी भी सम्मिलित हैं। तो लगभग डेढ़ गुना विद्यार्थियों को बुलाया गया था, कुछ और अतिरिक्त विद्यार्थियों को बुलाना पड़ा और इस बार भी आप ये समझ के चलिए कि लगभग दो गुना विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा। तो साठ हजार दो सौ चौवालीस जो सीटें हैं, तो वहां पर आप लोगों को लगभग एक लाख बीस हजार विद्यार्थियों को, उससे ज्यादा ही विद्यार्थी बुलाए जाएंगे, तो जो कि काफी संख्या होती है विद्यार्थियों के, बहुत ज्यादा चांसेस हैं प्री पास करने की। तो यहाँ पर जो कट ऑफ ये देख सकते हैं आप लोग, तब पद बहुत कम थे, अठारह हजार और तेईस हजार, और यहाँ पर ये अनारक्षित का जो कट ऑफ वो दो सौ पंद्रह दशमलव पाँच आठ छह दो पाँच गया था। ये ऑफिशियल कट ऑफ है जो वेबसाइट में जारी हुआ था। ओबीसी की कट ऑफ आप यहाँ पर देख सकते हैं, अनुसूचित जाति की कट ऑफ देख सकते हैं, अनुसूचित जनजाति की भी कट ऑफ यहाँ पर देख सकते हैं। दो सौ पंद्रह का मतलब सीधा सीधा होता है कि डेढ़ सौ में आप लोगों को लगभग एक सौ आठ प्रश्न करने रहते हैं, एक सौ आठ, एक सौ सात या आठ प्रश्न, एक सौ पचास प्रश्न में से।
क्योंकि तीन सौ का पूर्णांक होता है, डेढ़ सौ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और उस हिसाब से आप लोग यहाँ अनुमान लगा सकते हैं। निश्चित तौर पर जब इतना इतने ज़्यादा विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा, एक लाख बीस हज़ार से ज़्यादा विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा, तो कट ऑफ इससे थोड़ा सा कम ही रहेगा। लेकिन आप इसी को टारगेट बना करके अपनी तैयारी करें, बेस्ट से बेस्ट देने की कोशिश करें। जिन विद्यार्थियों को भी आवेदन करना है उनको ये डाक्यूमेंट्स लेकर के जाने होंगे साइबर कैफे में। हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट, इंटर और एक जीमेल आईडी, एक फ़ोन नंबर जो चालू हो और इसका ओटीपी आएगा आपके पास जब फॉर्म भरेंगे, वो मांगता है वहाँ पर। आधार कार्ड चाहिए और आधार कार्ड से जो मोबाइल लिंक हो वो चाहिए। आधार कार्ड का जब वेरिफिकेशन होता है तब भी आपको उसमें ओटीपी आता है। निवास का प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र अगर आप किसी कैटेगरी में आते हैं, एक पासपोर्ट साइज का फोटो, आपके सिग्नेचर, डिजी लॉकर में अकाउंट, अगर आप लोगों ने डिजी लॉकर में कुछ डाक्यूमेंट्स अपलोड किए हों तो डिजी लॉकर के माध्यम से, नहीं तो सीधे स्कैन करके भी अपलोड कर सकते हैं। और अगर एनसीसी वगैरह का आपके पास कोई प्रमाण पत्र है तो उसको भी लगा दें, उसको भी वरीयता यहाँ पर दी जा रही है। विद्यार्थियों का एक और प्रश्न आ रहा था ओटीआर को लेकर के। ओटीआर का यहाँ पर कोई मैटर नहीं है, क्योंकि कुछ दिन पहले पेपर के माध्यम से जानकारी दी गई थी और एक विज्ञप्ति भी जारी हुई थी पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड से ओटीआर के लिए, टेंडर के लिए। तो ये चर्चाएं थी जिस तरीके से लोक सेवा आयोग और यूपी ट्रिपल एस ने शुरू किया था कुछ दिन पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन, तो क्या इसमें भी शुरू होगा? तो ऐसा कहीं कोई इसका लफड़ा नहीं है, इसका कोई सीन नहीं है। आप लोगों को सीधे आवेदन करना है और जब भी आप आवेदन करवाएं किसी साइबर कैफे के पास जाकर के, तो वहां पर खुद बैठें, अपनी आंखों के सामने आवेदन करें। आवेदन करना है, वेबसाइट पर आप जाएंगे यहाँ पर सीधे तो एक लिंक आपको दिखाई देगी, यहाँ पर लिंक पर जाकर ये आप देख सकते हैं, ये लिंक यहाँ पर दिखाई दे रही है ऊपर जो चली गई, ये देखिए, इसको मैं क्लिक करता हूँ और ये इस तरीके से एक जो इंटरफेस है, एक जो पेज है वो खुल जाएगा और यहाँ पर सारी जानकारी दी गई है कैसे अप्लाई करें। ये देखिए यहाँ पर, ये यहाँ पर आप जाएंगे अप्लाई ऑनलाइन, यहाँ पर क्लिक करेंगे, ऐसे सीधे ये पेज खुल जाएगा और यहाँ पर इसको विवरण आपको पूरा भरना है, पूरा सब कुछ सही होना चाहिए। इसके बाद में एक मोबाइल नंबर जो मांगा जाएगा वहाँ पर आप लोगों को ओटीपी एक्टिवेट करवाना पड़ेगा, फिर आपको दोबारा उसको लॉगिन करना पड़ेगा और लॉगिन करने के बाद में फिर पेमेंट वगैरह का ऑप्शन आएगा। ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके बारे में अलग से इसमें बताया भी गया है। तो कोई बहुत परेशानी नहीं है और ओटीआर का यहाँ पर कोई सीन नहीं है। पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कैसे करें इसके बारे में अलग से वीडियो बनाऊंगा, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। पैंतालीस पचास दिन का केवल समय है आप लोगों के पास में और इसके लिए आप लोगों को बहुत गंभीर स्ट्रेटजी बनानी होगी। पढ़ते तो सभी हैं, जो सही रणनीति बनाता है उसी का सिलेक्शन हो पाता है और बहुत ज़्यादा पढ़ने का समय अब बचा भी नहीं है। सारे सिलेबस को आप लोग देख लीजिए, जो चीज़ें आपको आती हैं उन्हीं पर फोकस कीजिए। ये हुई आज का वीडियो, पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।